नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Dev MTR और ये है हीरो की H F deluxe i three S self start B S six दो हज़ार इक्कीस मॉडल। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि H F deluxe I three S model में आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, माइलेज कितना देती है और इसकी ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। ये hf deluxe का टेक्नो ब्लू कलर है और जो कि सिल्वर फिनिश के साथ दिया गया है। नीचे की जो थीम है वो आपको सिल्वर फिनिश की मिल जाती है, जैसे कि इसका इंजन, एलॉय व्हील और सस्पेंशन जो है वो सिल्वर फिनिश के दिए गए हैं। और चलते हैं इसके फ्रंट की तरफ, तो यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है 35 वाट के बल्ब के साथ और इसके ऊपर की साइड में आपको हीरो का थ्री में लोगो मिल जाता है और साइड में आपको ग्राफिक्स की पट्टी मिल जाती है और यहाँ पर आपको नॉन फ्लेक्सिबल टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि बल्ब में दिए गए हैं। और इसका जो मडगार्ड है उसके ऊपर आपको मिल जाता है आईबीएस का लोगो और रिफ्लेक्टर। और यहाँ पर इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम दिया है, इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं और 18 इंच के यहाँ पर आपको एलॉय व्हील मिल जाते हैं और दो पचहत्तर अठारह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको ट्यूब वाले टायर मिलते हैं, ट्यूबलेस नहीं मिलते हैं। और इसके फ्रंट में आपको telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। अब चलते हैं इसके पीछे की साइड में, तो यहाँ भी आपको दो पचहत्तर अठारह का टायर साइज मिल जाता है। यहाँ भी आपको पीछे की साइड में जो टायर मिलते हैं वो भी आपको ट्यूब वाले मिलते हैं। और यहाँ पर आपको 18 इंच के सिल्वर फिनिश के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और यहाँ पर 130 एम एम की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। और इसके रियर की साइड में आपको two step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिलते हैं। अब चलते हैं इसके फ्यूल टैंक की तरफ, तो इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको जो है हीरो का स्टिकर दिया गया है और यहाँ पर आपको स्काई ब्लू और सिल्वर कलर के जो है ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहे हैं इस बाइक को। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 9.6 लीटर की दी गई है। और इसकी मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पर आपको एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको जो है side stand indication, I three S की इंडिकेशन लाइट और इसके दूसरी साइड में आपको जो है गियर की न्यूट्रल इंडिकेशन और इंजन माल फंक्शन और मेन हेडलाइट इंडिकेशन और यहाँ पर आपको फ्यूल की रीडिंग और यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर आपको जो है साइड मिरर वही आपको पुराने वाले मिल जाते हैं। इसके स्विच की बात करें तो यहाँ पर आपको low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिलता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको i3s का स्विच मिल जाता है और नीचे आपको सेल्फ का स्विच मिल जाता है। अब चलते हैं दोस्तों इसकी सीट की तरफ, तो यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हो जो कि काफ़ी अच्छी दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है बैटरी पैनल के ऊपर hf deluxe का और i3s का लोगो मिल जाता है और इसके टूल बॉक्स के ऊपर भी आपको पावर स्टार्ट और प्रोग्रामेड एफ आई की बैजिंग मिल जाती है। और यहाँ से आप इसके इंजन को देख सकते हो, यहाँ पर आपको हीरो की ब्रांडिंग, किक स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर आपको ब्रेक पैड और एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ से आप इसके कैटेलिटी कन्वर्टर को देख सकते हो। यहाँ पर आपको ऑक्सीजन सेंसर और यहाँ पर स्पार्क प्लग दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों मैं बात करूँ इसके इंजन और पावर की, तो यहाँ पर आपको 97.2 सीसी का air cooled four stroke single cylinder two valve B S six fuel injected engine मिलता है। इसकी मैक्सिमम पावर है 8.02 बी एच पी की, 8000 आरपीएम पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 8.05 एन एम का।
6000 आरपीएम पर। इसका कर्व वेट है 112 केजी और इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है 165 mm। और इसके एग्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के डिज़ाइन को देख सकते हो। इसमें आपको वही वाला एग्जॉस्ट मिलता है जो आपको स्प्लेंडर प्लस में देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट भी मिल जाता है। इसके ऊपर आपको एक क्रोम की और बड़ी सी आपको एक लंबी सी प्लेट देखने को मिल जाती है इसके एग्जॉस्ट के ऊपर। अब चलते हैं इसकी बैक साइड की तरफ, तो यहाँ भी आपको जो एक सिल्वर फिनिश के साथ आपको एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है जो कि काफ़ी यूनिक डिजाइन का दिया गया है। और यहाँ पर आपको हीरो का स्टिकर और यहाँ पर आपको जो टेल लैम्प है वो आपको बल्ब में मिलती है। इसके पीछे की साइड में इंडिकेटर भी आपको जो है बल्ब वाले मिल जाते हैं। और इसके सीट काउल के ऊपर आपको जो है ग्राफिक्स की स्ट्रिप देखने को मिल जाती है। और इसकी सीट की बात करें तो यहाँ पर इसकी जो क्वालिटी है वो आपको ज़्यादा अच्छी नहीं मिलती है, मीडियम क्वालिटी की यहाँ पर आपको सीट प्रोवाइड की गई है। और यहाँ भी आपको सेम स्टिकर और ग्राफिक्स इसके दूसरी साइड में मिल जाते हैं। और इसके बैक साइड की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड और यहाँ पर आपको जो चैनसेट कवर है वो आपको प्लास्टिक का मिल जाता है जो कि फुली कवर्ड है। और यहाँ पर आपको प्लियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया है। और यहाँ पर आपको जो है फोर स्पीड का गियर बॉक्स मिल जाता है और एडजस्टेबल फुटरेस्ट। और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए हैं। इसके साइड स्टैंड के ऊपर एक सेंसर भी दिया गया है। और इसके ऊपर की साइड में पावर स्टार्ट और प्रोग्राम डेफाई की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो है एक सेंसर देखने को मिल जाता है इसके इंजन के हेड के ऊपर। और यहाँ से आप इसके फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को देख सकते हो। जैसा कि इस बाइक में जो है कार्बोरेटर को नहीं दिया गया है, हटा दिया गया है, तो इस बाइक में आपको जो है एक लीटर कम से कम पेट्रोल रिजर्व करके रखना पड़ेगा, जो कि इसकी रिजर्व की कैपेसिटी है दोस्तों, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको एक लेग गार्ड भी मिल जाता है क्रोम फिनिश के साथ। तो अब मैं बात करूँ इस बाइक के माइलेज की, तो दोस्तों अगर आप इसको लोकल में चलाते हैं तो ये बाइक आपको जो है पैंसठ के एम पी एल का आसानी से माइलेज दे देगी। अगर आप इसको हाईवे पे चलाते हैं तो इस बाइक में आपको सत्तर से पचहत्तर के एम पी एल का आसानी से माइलेज मिल जाएगा अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं तो। अब दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो ये Hero H F Deluxe I three S I B S B S six self start alloy wheel model है और इसकी ऑन रोड कीमत है अठहत्तर हज़ार चार सौ रुपये, seventy eight thousand four hundred rupees. ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है CYNOSURE HERO Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो ही आप इस नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करें। अगर आप भी अपनी सिटी का on road price H F deluxe I three S model का जानना चाहते हैं तो आप अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना। मैं आपको आपकी सिटी का on road price Hero H F deluxe का बता दूंगा रिप्लाई करके। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।